हेलो गाईज, वेलकम टू अन अकेडमी, कैसे हैं आप सभी लोग, सवागत हैं आप सभी का आपके अपने चैनल अन अकेडमी, SSTJEE चैनल पर, जिसमें हम किसके साथ डील कर रहे हैं, फ्लूइड मेकैनिक्स के साथ, तो माई डियर फ्रेंड जो भी स्टूडेंट अभी तक च जरूर देखिए, क्योंकि अगर आपने पहले के वीडियोस नहीं देखें और आपका कोई भी सेशन मिस हुआ है, इसका मतलब यह है कि आपने सेशन मिस करने की वज़े से बहुत जो इंपर्टेंट कंसेप्ट हैं, उन कंसेप्ट को छोड़ दिया है, अभी जो कॉम्पेट चैनल पर नहीं है, उन्हें स्टुडेंट को बता देता हूँ, माइडियर फ्रेंट मैं हूँ पल लव गौर्ट जो आपके साथ डील कर रहा है, फ्लिट मेकैनिक्स के साथ, चलिए गाइस तो सेशन को हमें स्टार्ट करते हैं, माइडियर फ्रेंट जिस भी स्टुडेंट अभी तक मुझे फॉलो नहीं किया है, कहां पर अन अकेडमी पर जाकर, तो माइडियर जल्द से जल्द आप मुझे वहां पर फॉलो कर लीजे, क्योंकि आप देख सकते हैं, 8000 से भी जादा स्टुडेंट अपनी प्रिपरेशन के लिए मुझे वहां पर फॉलो कर रहा है, अगर आपने मुझे वहां पर जाकर अभी फॉलो नहीं किया है, तो जल्द से जल्द फॉलो कर लीजे, ताकि आपकी प्रिपरेशन में आपकी मैं हेल्प कर सकते हैं, आपको इसके लिए क्या करना है, आपको अन अकेडमी अप ओपन करना है, अपना गोल चूस करना है, और सर्च करना है, पल लव गोल और वहां पर जाकर मुझे फॉलो करना है, आप मुझे डारेक्टली इस लिंक के थूरू भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, यह है हमारे अन अकेडमी गेट एमी चेनल का टेलिग्राम चेनल, जहापर आप सभी स्टुडेंट को हमारे जो सेशन से, उन सभी सेशन की पीडिएफ मिलती है, ताकि आप जो है नोट्स बनाते समय आप एजुकेटर्स ने जो पढ़ा सकते हैं, और आप इस से मुझे डारेक्ली इस लिंक के थूरू भी कनेक्ट हो सकते हैं, तो माई डियर फ्रेंट जल्द से जल्द जॉइन कर लीजे, ताकि आपको कोई भी सेशन मिस ना हो, और आपको एक इनफोर्मेशन जो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है, कि अन अकेडमी SSC जेए सब्सक्रिप्शन का प्राइज हाइक होने वाला जल्द ही, तो माई डियर फ्रेंट अगर आपका एम है SSC एक्जाम, AE एक्जाम State Engineering एक्जाम, एंड आप ये सभी एक्जाम की प्रेपरेशन करना चाहते हैं, तो माई डियर जल्द से जल्द जो है आप जोईन कर लीजिए, ताकि आपको एक्स्ट्रा पे ना करना पड़े, एंड माई डियर उसके लिए आपको क्या यूज़ करना है, आपको यूज़ करन थे तैसरी का आपको सारी चीज़े करना है, इन सभी पर हम क्या कर सके हैं, आपको गाइड कर सके हो, तो माई डियर जल्द से जल्द प्राइस हाइक होने से पहले जॉइन कर लीजिए, यूज़िंग माई कोड एज पल्लग लाइज, चलिए गईज, तो सेशन को हम स्टार् Yes, my dear, dilatant का example अभी देना बागी था, तो dilatant का example लिख लिजे, dilatant fluid का example के बाद करें, तो आपका क्या है, sugar solution in water, sugar solution in water and quicksand, and first one is sugar solution in water and second one is what, second one is quicksand, quicksand, quicksand मतलब दल-दल, जैसे जो आप दल-दल कहते हैं, तो जैसे आप दल-दल में कहते हैं कि जितने ज़्यादा आप हाथ पे इर्मारते जाएंगे, उतना ही ज्यादा वे क्या होते जाएगा, उतने ही आप ज्यादा फस्ते जाएंगे, वे क्यों कहते हैं, क्योंकि आपके यह किस टाइप का fluid है यह आपका shear thickening fluid है जितने आप हाथ पे इर्मारेंगे जितना आप वहाँ पर क्या करेंगे du upon dy में change करेंगे उतना ही जादा आप धस्ति हुए जाते हैं तो यह किस चीज के example है यह दोनों example है आपके dilatant fluid के dilatant fluid spelling में mistake हो गया this is this is dilatant fluid अब गाइस हम बात करते हैं दूसरे टाइप के fluid पर दूसरा क्या टाइप बताया था मैंने आपको my idea this is pseudo plastic fluid this is pseudo pseudo plastic fluid pseudo plastic fluid किस पर deal करना है अब हम हमें अब हमें deal करना है pseudo plastic fluid पर अब अगर हम बात करें pseudo plastic fluid की तो आपको किस टाइप का है यह sir this is time independent sir time independent non-newtonian fluid है non-newtonian fluid के case में आपको मैंने क्या equation बताई थी sir shear stress के आपने equation बताया था क्या equation था my idea sir this is tau is equals to tau is equals to a du upon dy whole power n plus of b हाँ यह ना जल्दी से कहिए yes or no yes sir क्या बताया था sir tau is equals to a du upon dy whole power n plus of b and my dear यहाँ पर आपकी n की value क्या थी जिससे आपने जो dilatant का case पड़ा है just opposite dilatant के case में आपने क्या कहा था sir the value of n is greater than 1 यहाँ पर क्या होगा sir the value of n is less than 1 and the value of b is sir the value of b is equals to 0 yes or no yes sir अगर आपने यह कहा है तो my dear आपसे अगर मैं value पूछूँगा तो tau की value क्या आचुकिए sir this is a du upon dy के whole power n now my dear friend tell me one thing अब आपको क्या निकालना है sir अब हम इससे convert करेंगे tau is equals to mu du upon dy के form में उस form में convert क्यों करना है ताकि आपको viscosity पता चल सके और जो viscosity आएगी जैसे कि आपने dilatant के case में देखा तो वह viscosity कौन से थे sir nothing but the apparent viscosity तो यहाँ पर भी आपको क्या करना है वही apparent viscosity निकालना है तो आप क्या कहेंगे sir अगर हम इससे tau is equals to a du upon dy the whole power n-1 लिख सकते हैं yes sir of course लिख सकते हैं तो du upon dy now my dear tell me यह किस चीज की value है दल्दी से होता है sir this is nothing but what sir this is nothing but the apparent viscosity this is nothing but the apparent viscosity क्या है यह sir this is nothing but the apparent viscosity तो आपकी tau की value क्या आचुकी है sir इसमें अगर हम tau की value की बात करें तो tau is equals to apparent viscosity du upon dy क्या हो गया sir this is apparent viscosity du upon dy तो आप इसका अगर graph बनाएंगे किसका अगर हम diagram बनाएं किसका sir variation of apparent viscosity क्या है यह इटा इटा इस nothing but the apparent viscosity इटा इस nothing but what sir apparent viscosity किसके बीच में sir apparent viscosity versus du upon dy का graph बनाना है किसके बीच में बनाना है sir apparent viscosity versus du upon dy तो अगर आप इसके diagram के बात करेंगे तो कैसा बनेगा sir decreasing क्यों decreasing हो रहा है जल्दी से होता ही क्यों decreasing हो रहा है आईए feel करा आते हैं डियर क्योंकि सारी चीज़े अगर आपको fluid mechanics पढ़ रहा हो पढ़ लग सर से तो सारी चीज़े क्या होना चाहिए feel होना चाहिए बिना feel के अगर पढ़ रहा हो तो आप कोई भी बुक dy की whole power what so this is whole power n-1 my dear अगर हम इसकी बात करें तो आपके n की value क्या है sir n की value less than 1 है और अगर आपकी n की value less than 1 है minus 1 means what यह एक प्रकार से क्या है so this value is nothing but what sir यह value minus में आने वाली तो आपकी क्या आएगी so something n की value मान लीजे कोई भी 0.5 मान लिया तो आपकी a की value क्या रही है आपकी value हो रहागी eta की a du upon dy whole power what sir 0.5 and my dear अगर आपकी यह value denominator में आ चुकी है तो जितना आप du upon dy को increase करेंगे जितना आप du upon dy को increase करेंगे उतने ही आपकी apparent viscosity decrease होगी वही मैंने भी कहा है जितना आप du upon dy को बढ़ाते रहेंगे उतने ही आपका apparent viscosity कम होगी and my dear initially अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा apparent viscosity का होगी sir initial condition में जो की and after that क्या होगा sir decrease होगा हाँ या ना जल्दी से बताइए okay sir okay okay my dear कुछ नहीं उल्टा है जिससा आपने dilatant के बारे में पढ़ा था उसका just opposite आपने pseudo plastic में कह दिया okay चलिए sir अब मुझे एक बात बताइए जैसे आप dilatant को क्या कहते थे sir जैसे हम dilatant को shear thickening fluid कहते थे in a same way pseudo plastic fluid क्या कहते है shear thinning fluid क्या कहते है shear thinning fluid okay sir उसका proof माइडियर उसका proof भी आपको दिया जाएगा रटना तो कुछ भी नहीं है हर चीजे समझना है पहले तो आप क्या कहिंगे such pseudo plastic pseudo plastic plastic fluid such pseudo plastic fluid are also known as pseudo plastic fluid are also known as what also known as shear thinning fluid shear thinning fluid Shear Thumbing Fluid क्यों, कहते हैं, ज्यान से सुनिए जब मैंने आपको Shear Thunkening Fluid बता है था, तो उसमें क्या बता है nuevos कि जिसे जिसे d u upon dy बढ़ते जा रहा है वेसे ही, जिसे जिसे आपका d u upon dy बढ़ते जा रहा है, वेसे ही aup kigt प्रिश का रहा है, सर्ज अगर हम इसकी बात करें, जैसे जैसे आपका du upon dy बढ़ते जाएगा, वैसे ही इस fluid में क्या होगा, pseudo plastic fluid में, sir apparent viscosity की value जो है, decrease होना चाहिए, चलिए, feel करते है my dear, my dear, अगर मैं आपसे बात करता हूँ, tau, tau is equal to apparent viscosity du upon dy के बीच में, तो आपने क्या कहा, sir du upon dy की जो value है, जितनी ज़्यादा बढ़ते जाएगी, उतनी हमारा क्या होगा, sir share stress बढ़ते जाएगा, आया न, yes sir, जैसे जैसे du upon dy की value बढ़ते जाएगी, वैसे वैसे हमारे share stress की value बढ़ते जाएगी, तो आप क्या कहेंगे, sir, अगर मैं इसके graph की बात करूँ, किसके बीच में, tau versus du upon dy के बीच में, अगर मैं graph की बात करूँ, tau versus du upon dy के बीच के graph की बात करता हूँ, तो आप क्या कहेंगे sir जैसे जैसे do upon dy बढ़ रहा है विसे विसे shear stress भी बढ़ते जाएगा इन दिस वे और इसकी value क्या है sir इसकी value क्या है sir इसकी value 0 है ताव अगर आप do upon dy की value 0 रखते तो वाप पर shear stress की value क्या है sir 0 ही है अब अगर आपने दो point लिए एक point आपने यहां लिया और एक point आपने यहां लिया अब आपने क्या करा sir tangent draw किया this is your first tangent और अगर आप दूसरे की बात करें तो दूसरा आपका tangent क्या होगा so this is my second tangent और in tangent की बात करें तो इसके बीच में angle क्या है so this is theta 1 और इसमें यहापर angle कितना है theta 2 my dear आप देख सकते हैं कि अगर मैं आपसे slope की बात करूँ आप क्या कहेंगे theta 1 is greater than theta 2 हां sir theta 1 is greater than theta 2 तो आप क्या कहेंगे 1 sir 10 theta 1 is greater than 10 theta 2 yes sir 10 theta 1 is greater than 10 theta 2 now tell me listen to me carefully 10 theta 1 is greater than 10 theta 2 now my dear अगर आप इसकी बात करें तो यह आपका क्या हुआ so this is my y coordinate this is my y coordinate this is my x coordinate and this is my slope this is my slope और slope क्या है my dear अगर आपने particular point पर tangent draw किया है sir tangent is nothing but what sir tangent is nothing but slope sorry slope of tangent is nothing but what sir यहाँ पर slope of tangent की बात करें तो क्या है apparent viscosity तो यह क्या है sir 10 theta क्या होता sir slope होता है means यहाँ पर अगर हम बात करें तो आपका क्या है slope of this curve slope of the curve sir यहाँ पर slope of the curve is nothing but equals to the slope of the curve is nothing but equals to apparent viscosity क्या है the slope of the curve is nothing but what apparent viscosity और अगर हम बात करें तो आपका यहाँ पर क्या है sir apparent viscosity is greater than apparent viscosity 2 आचुका यहां sir and my dear apparent viscosity पहले जादा थी बाद में apparent viscosity decrease हुई है इसका मतलब क्या हो रहा है sir fluid जो थिन होते जा रहा है जैसे जैसे आपका d upon d by बन रहा है वेसे वेसे fluid जो थिन होते जा रहे है यह और नों को मिल के पतला होता रहते है वेसे ही अगर हम बात करें human blood की human blood के case में भी यह होता है जब आप human blood को देखेंगे तो आपको यह लगेगा कि sir blood जो है बहुत ही अधिक गाड़ा है बट जैसे ही आप उससे गुमाएंगे जैसे आप d upon d by में variation लाएंगे आप समझ जाएंगे कि sir यहाँ पर गुमाने पर इससे ज़्यादा ही करने पर क्या हो रहा है sir overall यह क्या हो रहा है thin होते जा रहा है yes or no yes sir जल्दी सहत है यहाँ या ना चले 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 बिंगम प्लास्टिक फ्लूइड और वाट बिंगम प्लास्टिक फ्लूइड और आईडिल प्लास्टिक फ्लूइड थर्ड केस की तरह बाउन मूफ करने वाले माईडिया थिस थर्ड थर्ड थाइप अफ्लूइड इस वाट बिंगम प्लास्टिक बिंगम प्लास्टिक फ बिंगम प्लास्टिक फ्लुईड और आईडियल प्लास्टिक फ्लुईड आईडियल प्लास्टिक फ्लुईड किसकी बात कर रहे हैं हम बिंगम प्लास्टिक फ्लुईड और आईडियल प्लास्टिक फ्लुईड की चली क्या है सर विंगम प्लास्टी फ्ल्विड और आईडियल प्लास्टिफ फ्ल्विड ध्यान से सुनिए मांड अपने कभी टूथ पेष्ट को देखा है य। करतें मांड य। जब आप जब य॥ रिस déjà बातें लिए अपने प्रेस करते हैं अपका पेस्ट वहार है जाता है इना सेम जैसे कि आपने यह में जल लगाया होगा तो आप जब जैल को प्रेस करते हैं स्टाटिंग में तो सर्वह कुछ भी बाहर नहीं आता है वह मूव नहीं करता बट एक limit पर force और दवाने के बाद वे क्या करता है बाहरा जाता है तो इस type के जो है उन्हें क्या कहते है बिंगम plastic fluid और ideal plastic fluid जिसमें कि उनमें क्या है सर उसमें velocity gradient तब आता है जब आप stress और force एक limit से ज़्यादा लगाते हैं और उस limit को क्या कहते हैं कि जिसके बाद वे move करना चालू करेगा उससे हम कहते है yield stress क्या कहते है my dear उससे कहते है yield stress कि आपको उस limit से ज़्यादा अगर आप उसमें variation करोगे du upon dy में तभी उसमें change आएगा हाँ या ना चलिए जैसे की बात करें तो आपने क्या पढ़ाता dear वही चीत ताव बताएगे ताव अगर हमने करें तो सबसे जनरल पढ़ाता सब a du upon dy कि whole power n plus of b my dear इसमें n की value क्या होती है इसमें n की value होती है 1 अभी तक आपने क्या पढ़ा sir dilatant में n की value greater than 1 pseudo plastic में n की value less than 1 and my dear इससे पहले के जो दो आपने fluid पढ़े हैं उसमें b की value 0 थी बट यहाँ पर b की value 0 नहीं होती b क्या होता है sir b is nothing but what tell me sir b होता ill distress इसकी value 0 क्यों नहीं होती क्योंकि sir इसमें कुछ हमें stress देना होगा उसके बाद ही variation आएगा बट दूसरे fluid ऐसे नहीं थे इसलिए वहाँ पर value क्या थी b की value 0 थी तो अगर हम इसकी बात करें तो आप क्या कहेंगे sir here tau y is equals to what sir this is yield stress yield stress और इसकी value किसके बराबर है and sir this value is equals to b चलिए अब हम graph की बात करते हैं listen to me carefully किसके बात कर रहे हैं sir हम graph की बात करते हैं किसके बीच का अब हम graph बना रहे हैं tau versus अब हम graph बना रहे है tau versus du upon dy का tau versus du upon dy का now my dear इसमें आप क्या कहेंगे sir अगर हमने du upon dy की value 0 रखी है du upon dy की value 0 रखी है तो tau की value कितनी है sir अगर आपने ये value 0 रख दी तो वह value किसके बराबर है और ब की value कितनी है tau y के बराबर और अगर आप सहीच से analyze करें my dear इससे तो ये क्या है sir this is my y this is my y is equal to m x plus c के फॉर्म क्यों क्योंकि n की value 1 है अगर my dear n की value आपने 1 रख दी तो ये value होगे tau is equal to a du upon dy du upon dy plus of b तो आप क्या करेंगे sir this is my y and this is m and this is x plus of c yes sir और ये क्या है sir this is nothing but the equation of a straight line mana दीजे equation of a straight line है तो this is my straight line graph बन गया तो ये आपका क्या है sir this is this is ideal plastic fluid this is ideal this is ideal plastic fluid this is nothing but the ideal plastic fluid और bingham plastic fluid this is nothing but the ideal plastic fluid और the bingham bingham fluid और bingham plastic चलिये now my dear अगर आपको question में कभी ऐसा diagram दे दे sir यहाँसे yield stress करके ऐसा तो इसे हम क्या कहेते है my dear इसे हम ideal fluid नहीं कहेते हैं इसे हम कहेते हैं प्लास्टिक जो आप ideal word लगा रहा है उससे यूस मत करीए प्लास्टिक फ्लूइड ऐसे ही रहते हैं कि जिसमें भी आपको एक्स्टर इनिश्यली स्ट्रेस लगाना पड़े इनिश्यल如此' और आपके प्लास्टिक & plateau चल्ऊ में क्या भूर का स्थ्ट्रेस की बशुनों में अगर हां बात करें कुछ स्ट्रेस दों में लगाना रहता है, initial condition सेम रहती है, initial तरीका सेम रहता है कि आपको कुछ state तक आपको दोनों में force लगाना पड़ेगा, then move करेंगा, but, but, ideal plastic fluid में जो variation रहता है, tau versus du upon dy का वे linear रहता है, and plastic fluid में जो variation रहता है, वे कहा रहता है, linear नहीं रहता है, वे non-linear रहता है, हाँ या न, yes or no चल, आपको क्या बता है था, वे चीजे भी लिक्वा दितने हैं, डिया, this is आपको मैंने लिक्वा है, until the yield stress, until, until the yield stress, until the yield stress, until the yield stress, it, behave like, until the yield stress, it, behave like, solid, जैसे के आपका solid में कोई भी change नहीं आता है, du upon dy में कोई change आता है क्या, नहीं आता है, वेसे ही, yield stress तक, इसमें भी कोई change नहीं आता है, until the yield stress, it, behave like, what, sir, it, behave like, solid, okay, yes, sir, now, अब अगर हम इससे आगे की बात करें, तो इसमें आगे क्या होता है, and then, and then exhibit then exhibit the linear relation the linear linear relation between tau and du upon device, समझ आया है, समझ आया है कि नहीं बिंगम प्लास्टिक के बारे में सब कूछ, चलिए, sir आपने इसके example क्या दिये थे, dear इसके example क्या है, sir इसके example है, toothpaste इसके example है, toothpaste second example है, इसका gel, and third example है, drilling mud, third example है, drilling mud, चलिए, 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 तो यह क्या था, sir यह सारी चीज़े हमने पढ़ी, किस fluid के बारे में, बिंगम प्लास्टिक fluid के, तो अभी तक हम कितनी चीज़े पढ़ चुके हैं, dear, अभी तक हम, क्या है, non-newtonian fluid में, time independent fluid के बारे में पढ़ चुके हैं, अब हम move कर रहे हैं, किसकी तरफ, time dependent fluid की तरफ, किसकी तरफ, time dependent की, fluid की तरफ, चलिए, heading डाले है, my dear friend, heading डाले है, time independent हम पढ़ चुके हैं, आप स्टार्ट कर रहे हैं, क्या, time dependent fluid, time dependent fluid, time dependent fluid, my dear, time dependent fluid के case में, मैंने आपको बताया था, क्या, कि dynamic viscosity किसका function होती है, तीन हो चीज़ है, कौन सी तीन हो चीज़ है, temperature, time, and velocity gradient, किस-किसका function रहता है, तो इसमें आपको दो fluid बढ़ने के लिए कहा था मैंने, first one is thixotropic, and second one is nothing but rheopactic, first one is thixotropic, and second one is rheopactic, तो my dear friend, heading डालिए है, first is thixotropic fluid, first one क्या हो गया, thixotropic fluid, first one क्या हो चुका आपका, thixotropic fluid, चलिए, तो thixotropic fluid के अगर हम बात करें, तो thixotropic simple सी चीज़ है अगर आप इससे याद करेंगे, तो बहुत ही simple से वे में बता दूँगा, कैसे समझना, thixotropic way, sir, time dependent है, बट यह सारी जो properties है, किसके वे में बताता है, sir, mostly property अगर हम इससे देखें, तो similar way से हम इससे याद कर सकते, किसके pseudo plastics है, किससे pseudo plastics है, आप क्या कहेंगे, sir, अगर हम pseudo plastic की बात करें, तो हमारा क्या हो रहा था, sir, हमारी जो apparent viscosity थी, वे क्या हो रही थी, decrease हो रही थी, इसमें आप क्या कहेंगे, sir, इसमें भी भाई होता है, सर इसमें अगर हम time को बढ़ाते हैं सर इसमें अगर हम time को बढ़ाते हैं तो क्या होगा apparent viscosity decrease होगी याद हुआ simple सा है simple सा तरीका idea जिससे आपने याद किया था वेसे ही इसको भी करना सर वहाँ पे भी apparent viscosity decrease हो रही थी यहाँ पर भी apparent viscosity decrease हो रही इसी लिए इससे क्या कहते हैं इसी लिए it is it is also known as क्या कहते है my dear इससे sir it is also known as time it is also known as time dependent time dependent pseudoplastic fluid time dependent time dependent pseudoplastic fluid time dependent pseudoplastic fluid कहते हैं इसे चलिए अब अगर मैं आपसे बात करूँ तो क्या होता है sir हमने जो equation थी non-newtonian fluid के case में shear stress पढ़ा था क्या था my dear this is a du upon dy की whole power n plus of b अरे यही पढ़ा था या नहीं जल्दी से comment करके बताईए यही पढ़ा था tau is equals to a du upon dy के whole power n plus of b यही चीज़े पढ़ी थी यही चीज़े पढ़ी थी यह सर अगर इसकी बात करें मुझे बताईए pseudo plastic में क्या था pseudo plastic में n की value less than one थी हाँ यह न और b क्या था zero था तो my dear thixotopic में b आपको ध्यान रखना है कि b की value not equals to zero है हाँ यह न क्या है sir variation अगर हम बात करें सिमिलर काया मैंने exact same नहीं का तो आपने क्या काया sir similar way में देखें तो n की value less than one है और b की value क्या है not equals to zero sir इसकी अगर हम बात करें तो इसकी वज़े से आपका shear stress variation का diagram क्या बनता है this is your tau and this is your what sir this is my du upon dy और अगर आप बात करें tau versus du upon dy की आपने काया sir b की value not equals to zero तो यह हो गया आपका tau याद पर du upon dy equals to zero पर tau की value क्या होगी sir यह होगी और n less than one था n less than one था तो pseudo plastic आपने केसा बनाया था जल्दी सरता ही है sir n less than one की अगर हम बात करें wait a minute आप n less than one की बात करें तो आप क्या था sir n less than one में हमारे कर्व something like this था ऐसा हमारा variation था तो इसमें क्या करेंगो sir बस initial value अटा दीजे बाकी कर्व तो सेम रहेगा आपका कर्व उस टाइम पर zero से स्टार्ट हुआ था इसकी केस में कर्व आपका यहां से स्टार्ट हुआ yes or no अब मेरी बास सुनिए pseudo plastic में आपने जो कहा भी not equals to zero dear ऐसा है इसकी value हो भी सकती है not equals to zero और नहीं भी तो आप क्या कहेंगे में और में not यह fix नहीं है क जल्दी सब्सक्राइब आपका जो फ्लूइड का जो रियो लॉजी जो टॉपिक है वह आपका mostly complete होई गया बस आपको रियो पेक्टिक और पढ़ना है इस सारी चीज़ आपने कर लिए सिंपल सा आपको यह difference था आपको यह difference समझ आया या नहीं बस simple सी चीज़ है सर्थ अगर हम pseudo plastic की बात करें तो क्या कहते है स्थ सूडो plastic और thixotropic जो है similar है दोनों के case में क्या होता है सर्थ टाइम इसमें टाइम बढ़ने पर apparent viscosity decrease होती वहाँ पर भी apparent viscosity decrease होती है दोनों के case में n की value less than 1 होता है और इसमें बस यह variation रहता है कि सर b की value equals to zero और not equals to zero दोनों हो सकती है अब अगर मैं बात करूँ आपसे रियो पेक्टिक की कर एक्जामपल चलिये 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 यś माइडिया इक्जामपल के अगर बात करें कि सर इसमें इक्स में एक्जामपल का है अगर मैंडे से अपसे पूछा जाए इसका example का का थाब इसके क्या example देंगे gelatin इसके एक्जामपल है माँडिय जीलेटिन एंड पेक्टिंजिल यहежार सब्सट फपट इस एक्जामपल आप एक्जामपल अवी मस्ट रियो पैक्टिक रियो पैक्टिक फ्लूइड की तरफ किसकी तरफ मूफ कर रहा है हम रियो पैक्टिक फ्लूइड की तरफ आवह मूफ करना है लिसन टूमी केरफ़ली रियोपेक्टिक फ्लूइट किससे कहते हैं ध्यान से सुनिये रियोपेक्टिक फ्लूइट की बात करें तो इसमें क्या होता है सर रियोपेक्टिक फ्लूइट कहता है कि टाइम बढ़ने से अगर हम कहेंगे टाइम बढ़ने से क्या डाइलेटेंट के एक्जाम्पल बहुत ही सिंपल है क्या है प्रिंटर इंग प्रिंटर इंग देखिए टाइम जैसे जैसे बढ़ता जाता है उसकी विस्कोसिटी क्या होती जाती है बढ़ती जाती है वेसे आपने क्या का सच जिपसम पेस्ट जैसे की जिपसम पेस्ट यह आपके क्या हो गए स sorry time dependent pseudoplastic fluid in a same way आप रियो पैक्टिक को क्या कहते हैं सर इससे हम कहते हैं also known as what this is time dependent dilatant fluid क्या कहते हैं sir it is it is also known as it is also known as what sir इससे हम कहते है time dependent time dependent dilatant fluid time dependent dilatant fluid चलिए अब अगर हम बात करें तो आपने क्या relation पढ़ा था sir हमने relation पढ़ा था tau is equals to a du upon dy के whole power n plus b इसके case में अगर हम बात करें तो आपने dilatant कह दिया है तो n के value क्या होगी sir greater than 1 b की value क्या होगी sir may or may not be equals to 0 तो आप क्या कहीं है may और may not be may और may not तो जैसे कि आपको सिर्फ क्या करना है sir थोड़े से graph में क्या करना है सिर्फ इतना variation करना है कि sir starting में value क्या थी du upon dy पर 0 थी किसके case में dilatant के case में इसमें share stress की value du upon dy पर क्या है sir not equals to 0 तो आपको ग्राफ किससे बने गडिया so this is my tau this is my tau this is my du upon dy आपकी value क्या होगी sir not equals to 0 this one for value of n greater than one हाँ यह ना जल्दी से तह यह जल्दी से तह यह चलिए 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 नाओ माई डियर फ्रेंट अब एक बहुत ही अच्छा डाउट बताता हूं शर अभी आपने जो थ Against ूट रॉपिक अपने जो थिक्सो ट्रॉपिक बताया, shift हमें ऐसा कर सर ऐसा यह कर्व हमें देखने को मिला किसका use plastic fluid का, سر अगर option में, हमें एक कर्व दिया हो, और options में हमें thixotropic और plastic fluid दूनों मिल गया तो हम क्या tick लगाएंगे, my dear आपको tick लगाना है plastic fluid answer, क्या लगाऊगर आप, तो जब तक आपकी ये condition नहीं मिलेगी आप इसको क्या कहेंगे, सदोनों करव अगर हमें ये करव दिया गया है और हमें यहां पर नाम दिया हुआ थिक्जो ट्रॉपिक और प्लास्टिक तो हम क्या कर टिक लगाएं नहीं प्लास्टिक चलिए आप यहां पर लिखवा देता हूं एक नोट करके इफ थिक्जो ट्रॉपिक मैं डियर यह क्या है यह सब है क्या यह सब आपके एक्जाम की प्रिपरेशन के लिए इस फॉर गेट एक्जाम पर यह सी एक्जाम यह आपके इन एक्जाम के लिए और ये क्या है डियर आपको experience बता रहे है जो कि आप सभी के लिए का है बहुत ही ज़्यादा important है चलिए तो आप क्या कहेंगे if thixotropic and plastic if thixotropic and plastic fluid if thixotropic and plastic fluid both were given an option option for the given curve आपको for the curve अगर आपको ये curve है उसके लिए क्या दिया हुआ सदोनों के value दिये हुए तो आप right answer किसे कहेंगे आप tick किसे करेंगे then tick plastic fluid as the right answer ओके चलिए sir आपने tau का graph तो हमें बता दिया sir tau का graph बता दिया sir do upon dy sir but apparent viscosity का नहीं बता है apparent viscosity में क्या idea simple सा graph है my dear अभी आपको मैंने क्या बता है sir अगर हम apparent viscosity की बात करें तो apparent viscosity किसके case में बढ़ती है tell me sir apparent viscosity हमारे किस case में बढ़ती है sir अगर हम apparent viscosity की बात करें तो thixotropic के case में बढ़ती है and rheopectic के case में घट्ती है तो आप क्या कहेंगे so this is thixotropic this is thixotropic wait a minute, wait a minute, wait a minute this is not thixot, this is rheopectic गलत लिख दिया मैंने this is rheopectic rheopectic and this is thixotropic thixotropic चलिए गईस, तो जितने भी fluid है space से आपके पास जो आपका exam है gate exam, ssc exam इन सभी में आपके ESC exam एक आपको given curve दिया रहता है और curve के तुरू आपसे पूछे ले के कौन सा curve आपको क्या indicate करता है तो एक ही जगे पर सारे fluid का आपको diagram बनवा देता हूँ एक ही diagram में तो आपने क्या करा किसके बीच का graph बना रहे हैं diagram बना रहे हैं किसके बीच का tau versus tau versus du upon dy for various splits तो सबसे पहले आपको मैंने क्या दिया दायन से सुनिए, सबसे पहले कि अगर हम बात करें यह आपका curve है, आपको दिख जाए इसलिए मैंने ऐसा कर दिया इसको यह किस पर है, यह आपकी du upon dy वाले पर ही है overlap है, इससे मैंने कहा a इससे मैंने कहा b इससे कहा मैंने c इससे मैंने कहा d नान से सुनिए इससे मैंने कहा e इससे मैंने कहा f और यह आपका क्या होगया g चल a के बारे में अब अगर हम सबसे पहले discussion करें तो आपका a क्या है, a के बारे में अगर हम बात करें तो my dear यह आपका fluid है, ideal fluid a किस type का fluid है आपका ideal fluid सर यह ideal fluid क्या होता है my dear ideal fluid किसे कहते है ऐसा fluid जिसकी क्या हो dear ideal fluid ऐसा fluid जिसकी viscosity क्या हो zero ideal fluid किसे कहते है dear जिसकी viscosity क्या हो viscosity आपकी zero viscosity हो और zero viscosity को क्या कहते है zero viscosity को क्या कहते है dear zero viscosity को कहते है envisit क्या कहते हैं इन्विजिट और इन्विसकस क्या कहते हैं जीरो विसकोसिटी को इन्विजिट क्या हो आपका इन्विजिट फ्लुट चलिया दूसरा चीज क्या हो इसमें यह आपका इन्कम्प्रीसीबल हो Invisit, Incompressible and Zero Surface Tension Incompressible means what? Incompressible Fluid means what? जिसमें बीटा की value 0 हो और बीटा की value अगर 0 है तो सर बल्क मोडिलस की value infinite होगी And third thing इसमें क्या होना चाहिए Zero Surface Tension Zero Surface Thank you याद रखोगे? हाँ या ना जल्दी सब्सक्राइब याद रहेगा? Yes sir जयान रखिएगा कि आपको क्या करना है Sir ideal fluid की बात करें तो ऐसा fluid जिसमें viscosity क्या हो Zero Incompressible और Zero Surface Tension And my dear Listen to me अगर आप एक ही बात करें अगर आपने कह दी Sir viscosity 0 तो tau is equals to mu D upon dy Viscosity is 0 तो आपका shared stress क्या होगा? Zero तो आपका A क्या हुआ? Sir A is my ideal fluid जल्दी से अपना दिमाग का डखकन खुली है और बताए B क्या है? सारे graph बता चुका हो Sir is B की बात करें तो Sir ये start कहां से हो रहे है? Sir D upon dy is equals to 0 से अगर ये 0 से start हो रहे हैं तो Sir ये 3 ही category में से आ सकता एक या तो Sir ये dilatant होगा दूसरा Newtonian हो सकता है या फिर pseudo plastic और अगर हम इसकी बात करें तो Sir इसकी बात करें तो ये क्या हो रहा है? Sir हमारा viscosity इसके case में बढ़ रहा आता है और ये हमारा case कुन सा है? Sir 0 share stresses 0 किसके case में था Sir Newtonian fluid कि case में तो ये आपको क्या हो गया? Sir Newtonian fluid Sir 0 surface tension क्या है? surface tension आपको बताया जाएगा don't worry ये जिससे ही topic complete हो का उसके बाद आपको ये ही बताया जाएगा कि आपके लिए क्या? Sir 0 surface tension क्या है? surface tension क्या होता है? सारी चीज़े बताई जाएगी, and mind here, अगर यह dilatant है, तो D क्या है, ससूडो प्लास्टिक, क्या है, सस्यूडो प्लास्टिक, सूडो प्लास्टिक प्लिट, yes or no, yes sir, अब अगर हम बात करें किसकी, E, F, G की, तो मुझे बताई, E क्या है, E, F, N, G, तो सबसे पहले तो मुझे आप यह बताईए, कि आप जैसे ही F को देखा, F को देखके तो आप बता सकते हैं, सिंपल सा sir, बिंगम प्लास्टिक, sir क्या था, बिंगम प्लास्टिक और, बिंगम प्लास्टिक, जिस भी स्टुडेंट को अगर इसमें डाउट है, dear, आप पहले के सेशन देखिए, आप आराम से यह सारी चीज़े बता देंगे, बस आपको एक ही जगे पर बता दे रहा हूं, तकि आप जो है, confused ना हो, यह सुन, और अगर हम E की बात करें, तो E क्या है, dear, E क्या था, sir, यह जो है, हमारे डाइलेटेंट जिससा नेचर का कुन सा था, अगर हम बात करें, तो sir, बस हमारा tau is equals to z, d upon d y की value 0 होने पर tau की value 0 नहीं है, और नेचर टाइलेटेंट जिससा है, तो आप क्या कहेंगे, sir, E is nothing but rheopactic, rheopactic, और G क्या था, sir, G जो है, हमारा thixotropic है, thixotropic, और क्या हो सकता है, sir, thixotropic हो सकता है, और plastic fluid हो सकता है, thixotropic और plastic fluid, और अगर आपको दोनों option में दिये हुए हैं, तो आप क्या कहेंगे, sir, अगर हमें दोनों option में दिये हुए हैं, तो आप plastic टिक करेंगे, yes और no, जन्दी से बताईए, हाँ या ना, yes, चलिए गाइस, तो यहाँ पर हमारा topic complete होता है, rheology, rheology के complete होने के बाद, अब हम start करेंगे, क्या, surface tension किसे कहते हैं, यह सारी चीज़ अब हम deal करेंगे, okay, तो चलिए गाइस, तो आज का session हम यहीं पर complete करते हैं, and my idea, session को complete करने से पहले, आप सभी students में information देना चाता हूँ, कि आपका 20 November, 20 November से आपके लिए batch स्टार्ट हो रहा है, किनकिन exam की preparation के लिए, आपके SSC exam, आपके AE exam, आपके State Engineering exam, आपके State Engineering exam, and आपके जो batch जो है, वो आपके PSU में भी मदद करने वाला है, और अगर आप इन exams की बात करने तो यह कब से start हो रहा है, 20 November से, and my idea, यह 20 November से start हो रहा है, तो आपको क्या करना है, आपको सभी जगे पर यह news spread करनी है, कि branches के लिए, सभी branches के लिए, आप electrical कह लिए, mechanical कह लिए, आपके लिए क्या है, सर, batch start हो रहा है, and my dear friend, आपको इसमें join होने के लिए क्या करना है, सर, use करना है, पल्लव लाइफ कोड़ और वो भी कब, आजी ही, सर, आजी ही क्यों, क्योंकि my dear, आपको बता चुके हैं कि unacademy SSC किजे ही का क्या होने वाला है, प्राइज हाइक होने वाला है, प्राइज हाइक होगा, आपको extra pay करना पड़ जाएगा, तो आप क्या कीजिए, आजी ही जुड़ जाए, otherwise, आपको प्राइज हाइक की वज़े से extra pay करना हो, तो my dear friend, जल्द से जल्द, an academy से जुड़ी है, using my code as a part of life, sir, इस batch में हमें क्या क्या मिलने वाला है, dear, इस batch में आपको live classes मिलने वाली है, आपको recorded classes मिलने वाली है, आपके लिए यहाँ पर crash course मिलने वाला है, and आपके लिए इसमें weekly test होंगे, and mega quiz provide teed आएगे, और हर fourth session doubt clearing session होगा, जिसमें आप educators से अपने doubt discuss कर पाएगे, and other than that, आपके लिए यहाँ पर यह जो है, आपको Hindi and English language दोनों में session होगा, ताकि आपके जो Hindi में student comfortable है, वे Hindi में पढ़ पाएगे, जो English में है, वे English में पढ़ पाएगे, और आपके लिए यहाँ पर my dear, बहुत ही अच्छे questions कराया जाएंगे, जिसे एक बज़े से आपके क्या करना है, अपना goal चूज करना है, SSC exam and then press करना है, get a subscription, then choose your plan either of 12 month or 24 month, 12 month, 24 month इसलिए चूज करना है, क्योंकि my dear friend SSC जो है, आपको job जब तक offer नहीं करेगा, जब तक आपका means complete नहीं हो, और सिर्फ पिलिम से आपको job नहीं मिलेगी, इसलिए आपको 12 month और 24 month का ही plan लेना, then my dear friend don't forget to use my code as a Pallav Life, जैसे आप Pallav Life code use करते हैं, instant 10% का discount होगा, and other than that, आप मुझे eligible करते हैं, कि मैं आपको personally guide करूं, till your selection, तो आपको क्या करना है, अगर आप चाहते हैं कि sir, as हमारी preparation के लिए, आप हमें guide कीजिए, अगर आप यह चाहते हैं, तो use कीजिए my code as a Pallav Life, ताकि आप SSC exam, AE exam, state engineering exam, इन सभी exam के लिए मैं आपको guide कर सबूं, but don't forget to use my code as a Pallav Life, my dear friend, अगर आपको यह price, जो है, अगर आप इसी payment पर subscription लेना चाहते हैं, तो जल्द से जल्दे ले लीजिए, क्योंकि unacademy SSC जे इस subscription का price hike होने वाला है, जल्दी, तो यह जो news है, आप सभी के लिए बहुत important है, आपके friend, जो भी student SSC exam, AE exam, state engineering exam, इनकी preparation कर रहे हैं, तो यह news सभी जगे spread कर दीजिए, कि जल्दी unacademy SSC जे इका price hike होने वाला है, जल्द से जल्द जोड़ जाए, using Pallav Life Code, जो के आप सभी के लिए क्या है, बहुत ही ज़्यादा beneficial होने वाला है, and my dear, आपको के अगर यह payment आप one time में नहीं करना चाते हैं, तो आप इसे EMI basis पर भी कर सकते हैं, जिसमें कि आपको SDFC debit card and आपके लिए credit card पर भी EMI option available है, and my dear, यह है हमारे India के number one study channel, किन exam के preparation के लिए, आपके gate exam, EAC exam, SSC exam, इन सभी exam के लिए आपके लिए बहुत ही ज़्यादा important है, किन branches के हैं, EE branch, ECE branch, IN branch, ME branch, XC branch, PI branch, and my dear friend, civil branch and the computer science branch, sir, किस language में sessions available है, dear, इसमें आपके लिए किस sessions में available है, sir, यह आपर आपको Hindi language, English language and Telugu language में भी sessions available है, और आपके SSC exam के preparation के लिए सिर्फ आपको technical नहीं, आपको non-tech भी पढ़ाया जा रहा है, हमारे अपने channel GS terminal पर, तो अगर आप non-tech की preparation करना चाहते हैं, तो जल्द से जल्द इस channel पर जोड़ जाएए, चलिए guys, तो आज का session में यहीं पर complete करते हैं, चलिए guys, thank you, thank you, thank you so much.